मोदी सरकार ने नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन की लॉन्चिंग क्या की, पूरे देश में एक बार फिर से सियासत गर्म हो गई है। सरकार ने नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के जरिए 6 लाख करोड़ रुपए का लक्ष्य तय किया है। इसके लिए सरकारी संपत्तियों को लीज पर देने की तैयारी है। सरकार ने प्राइवेट सेक्टर को सरकारी कंपनियों और संपत्तियों को देने का जो फैसला किया है, उसके खिलाफ विपक्ष गोलबंद होने लगा है। कांग्रेस ने इस पाइपलाइन की लॉन्चिंग के साथ मोर्चा खोल दिया है, जबकि NDA के अंदर कई सहयोगी दल ऐसे हैं जिन्होंने इस मसले पर अब तक अपने पत्ते नहीं खोले। निजीकरण को लेकर मोदी सरकार ने जो फैसला किया, उसके ऊपर बिहार के मुखिया Nitish Kumar ने अब तक कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। Nitish Kumar पिछले दिनों दिल्ली में थे। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बिहार के प्रतिनिधि मंडल के साथ जातीय जनगणना के मसले पर मुलाकात की थी। इसके बाद नीतीश मंगलवार को पटना वापस आ गए। पटना पहुंचने पर जब नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के जरिए निजीकरण को लेकर सवाल किया गया तो Nitish Kumar ने यह कहते हुए सवाल का जवाब देने से इनकार कर दिया कि उन्हें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। एक तरफ जहां देश में निजीकरण के फैसले पर जमकर सियासत हो रही है, वहीं Nitish Kumar ने इस मसले पर जानकारी नहीं होने का हवाला देकर पल्ला झाड़ लिया। जानकार इसे नीतीश की सोची समझी रणनीति का हिस्सा मान रहे हैं। सियासी जानकारों की नज़र में Nitish Kumar फिलहाल निजीकरण के फैसले पर अपने पत्ते नहीं खोलना चाहते। केंद्र सरकार में जनता दल यूनाइटेड अब शामिल है, लिहाजा नीतीश से इस मसले पर बहुत सोच समझकर कुछ कहना चाहते हैं। संभव है कि नीतीश भी देखना चाहते हो कि निजीकरण को लेकर सरकार ने जो फैसला किया है उसका विरोध केवल राजनीतिक स्तर पर होता है या फिर देश में विरोध और आंदोलन के एक नए दौर की शुरुआत भी हो जाती है। केंद्र सरकार की स्थिति इस फैसले के बाद क्या होगी, शायद नीतीश भी समझना चाहते हो। ऐसे में Nitish Kumar national monetisation pipeline की लॉन्चिंग पर फिलहाल जल्दबाजी में कोई प्रतिक्रिया नहीं देना चाहते। जातिगत जनगणना से लेकर जनसंख्या नियंत्रण कानून जैसे मसले पर Nitish Kumar से पहले ही मोदी सरकार से अलग राय रखते हैं। अब अगर निजीकरण के फैसले पर नीतीश ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं तो यह आशंका जताई जा रही है कि आने वाले वक्त में निजीकरण को लेकर NDA में क्या एक नया बखेड़ा शुरू हो सकता है। अगर निजीकरण के फैसले का विरोध केवल राजनीतिक तौर पर ही सीमित रहता हो है तो शायद नीतीश मोदी सरकार के फैसले का खुलकर समर्थन भी कर दे। नीतीश का रुख चाहे जो भी हो, लेकिन फिलहाल वह इतनी जल्दी अपने पत्ते नहीं खोलेंगे।